तो आज हम बात करेंगे एक्सपेंसिव डॉग्स इन दे वर्ल्ड डॉग्स को हमेशा अपने मालिक से ज्यादा लगा होता है और वो अपने मालिक का एक वफादर बनकर ही रहता है और कहते हैं कि जितना खयाल एक मालिक का एक कुट्ता रख सकता है इतना कोई एक आदमी या एक नोकर भी अपने मालिक का नहीं रख सकता तो इन में से कुछ ऐसे डॉक्स भी है जो दुनिया के सबसे महेंगे डॉक्स में से एक है तो आज हम बात करने वाले हैं ऐसे ही कुछ डॉक्स के बारे में तो इस वीडियो में कुछ इन्फोर्मेशन है यह डॉक्स को हमेशा नई लोगों से मिलने का पसंद है और यह बच्चों से जल्दी ही गुल मिल जाते है और यह साथ ही बहुत ही जादा फ्रेंडली भी है और इतना ही नहीं साथ ही वो दुसरे जानवर से भी अच्छी तरीकी से बरताओ करते है पर इनका वज़न सिर्फ 3-7 पाउन का ही होता है इन्वज़ से इन डॉक्स की किमत काफी अधिक है डॉगो अर्जेंटीनो यहाँ डॉग की किमत तकरीबन $1000 से $4000 तक की है यहाँ कुटा डराउना और साथ ही शिकारी संद्रक्षक है लेकिन इस डॉग को पालने के लिए आपको एक ट्रेनर की जरोध बढ़ सकती है क्योंकि यह बहुत ही जादा रियली में डेंजर है इसे बीना ट्रेनिंग के रखना हमें खत्रह हो सकता है और साथ ही यहाँ कुटा काफी वफादार है और यही बज़े है कि वह इतना ज्यादा इंपोर्टन है और यहाँ इतना महेंगा है एकिटा यहाँ डॉग की किमत 800 डॉलर से 4500 डॉलर तक की है और शायद इससे ज्यादा भी यहाँ डॉग जापान से उपन हुआ है लेकिन आज इसके दो अलग-अलग वेरेडीज है एक जैपनिस ट्रेंग और दूसरा अमेरिकन स्ट्रेंग यहाँ कुटे काफी लोयल होते हैं लेकिन जिद्दी भी इतने ही होते हैं और यही काराण है कि इन्हें ज्यादा ट्रेनिंग की जरुद पड़ती है और बिना ट्रेनिंग के यह हर किसी के लिए एक खत्रा होता है रोट वेलर यहाँ डॉग की गिमत हजार से लेके छे हजार डॉलर तक की है और शायद इसे ज्यादा भी आनुमान लगाया जा सकता है यहाँ डॉग वेल ट्रेन होते हैं और इनकी सुंगने की सकती बहुत ही तेज होती है और यह फैमिली की लिक प्रोटेक्टिव है यहाँ डॉग्स जादा तर रेस्क्यू डॉग्स पोलिस डॉग्स और गाइड डॉग्स की तरह के से इनका उप्योग किया जाता है फैराव होंड यहाँ डॉग्स की किमत तकरीबन 1200 डॉग्स से लेकर 6500 डॉग्स तक हो सकती है हाला कि यह प्राचिन एजीपियंस के कुटों की तरह दिखते है लेकिन उन एजीपियंस कुटों की कोई अभी कोई वंच ही नहीं रहा यहाँ वज़ा है कि इनकी ओरिजिन एक मिस्ट्री है यहाँ डॉग इंडिलिजिन्ट एक्टिव और बहुत ही ज्यादा फ्रेंडली होते है और इतना ही नहीं अगर यह ज्यादा एक्साइटेड हो जाते है तो यह ब्लश करते है उनके नोज और उनके कान हलके से पिंक कलर के हो जाते है अजवाक इन डॉग की किमत तकरीबन तीन हज़ाद डॉलर से लेकर सिस्टि फाइफ हंड्रेड डॉलर से लगाए जा सकती है और शायद इससे भी ज्यादा और यह खरिदने के लिए बहुत ही कम पाया जाते है यहाँ कुटे एक शिकारी है और यह 40 मिल प्रती ठंटे की स्पीट से पहुँच सकते है यहाँ कुटे भी फ्रेंडली है और उन्हें दूसरे जानवर और उनकी फैमिली से बहुत जादा लगाओ है दिखने में थोड़े लंबे होते हैं और उनका कलर ज्यादा तर ब्राउन ही होता है इन डॉक्स की किम्मट 2500 डॉलर से लेकर 7000 डॉलर तक की किम्मट इसके लगाए जा सकती है इन कुतों का चिन नेपाल और तिबेट में शिकारियों को भैडबकरों से बचाने के लिए इनका उप्यों किया जाता है तिबेटिन मैस्टिफ दुनिया में सबसे बड़े और सबसे ज़्यादा प्रोटेक्टिव है और यह डॉक्स 33 इंच तक बड़े हो सकते हैं और इनका वजन 160 पाउंड तक का हो सकता है यह 1.9 मिलियोन का रिकोर्ड तोडने के बाद यह सबसे महेंगे डॉक्स में से एक बन गये है लोचेंस इन डॉक्स की किमत 4800 डॉलर से लेकर 10,000 डॉलर सकी लगाए जा सकती है और शायद इससे भी ज्यादा यह डॉक्स सबसे मह अलब जर्मन में little lion होता है यहां डॉक्स काफी वफादा और दिखने में काफी सुन्दर होते है औरagain ओं इसी वज़य से यह बहुत ही कम पाये जाते है और यह अच्छे दिखने की वज़य से लोगों के बहुत जाधा प्रिया है और प्राइच कि अब्राइच को अगुषागा पर अगुषागा पर स्याने राकूप के विन जाने को प्रूमिडेर को विर से प्रिख विले जुरूमिय कि रखी कर देक्ट कि रखी आट।